आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
जब किसी पदार्थ पर आपतन कोण 60 डिग्री हो तो परावर्तित प्रकाश पूर्णतः समतल ध्रुवित हो जाता है। माध्यम में अपरावर्तित प्रकाश का वेग मीटर प्रति सेकंड में होगा। ए तीन गुणित दस की घात आठ, बी रूट तीन गुणित दस की घात आठ, सी शून्य दशमलव पाँच गुणित दस घात आठ, डी एक दशमलव पाँच गुणित दस की घात आठ। देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या बोल रहा है, जब किसी पदार्थ पर, है ना, कोई एक पदार्थ है दोस्तों जिस पर कोई प्रकाश किरण आपतित हो रही है, तो हमारा आपतन कोण देखिए 60 डिग्री दिया है और परावर्तित प्रकाश पूर्णतः समतल ध्रुवित हो जाता है। तो ये किस प्रकार से होता है देखिए चित्र के माध्यम से समझते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये मान लीजिए एक्स वाई हमारा कोई एक पदार्थ है दोस्तों, ठीक है, जिस पर एक प्रकाश किरण आपतित हो रही है, पी ओ जो है एक प्रकाश किरण आपतित हो रही है दोस्तों, ठीक है। अब ये जो प्रकाश किरण जो आपतित हो रही है दोस्तों वो अध्रुवित प्रकाश है। अध्रुवित मतलब क्या होती है दोस्तों, इसमें प्रकाश की जो गति दिशा है ना, यादृच्छिक रूप से सभी दिशाओं में वो गति करती है दोस्तों। किसी भी स्रोत से जब प्रकाश निकलती है दोस्तों तो उसकी कोई एक निश्चित दिशा नहीं रहती है ना, बहुत सारे प्रकाश किरण निकलती है, सबकी गति अलग दिशा में है, अलग अलग दिशा में होती है दोस्तों। तो ये जब यहाँ पर आपतित होती है दोस्तों, ठीक है, और इसको अगर हमको देखिए इसको इस चिन्ह से दर्शाते हैं दोस्तों, ऐसा ये क्षैतिज रेखा और बीच में बिंदु दर्शाते हैं, तो ये क्या बताता है, अध्रुवित प्रकाश, ठीक है। ये अभी क्या है, अध्रुवित प्रकाश है दोस्तों, ठीक है। अब ये समतल ध्रुवित कैसे होगा दोस्तों, ठीक है, समतल ध्रुवित मतलब ध्रुवित कब बनता है दोस्तों, जैसे हम उसको कुछ एक पर्टिकुलर दिशा वाला हम प्रकाश किरण में अगर परिवर्तित कर देते हैं, है ना, तो वो ध्रुवित हो जाता है। अब जैसे यहाँ समतल ध्रुवित है मतलब उसमें समतल जो प्रकाश किरण है दोस्तों, है ना, जो समतल दिशा, समतल एक समतल में ही गति करेगा दोस्तों, ठीक है। जैसे यहाँ पर देखिए ये ऐसा एरो एरो वाला, ये जब प्रकाश यहाँ से देखिए अपवर्तित हो रहा है, ठीक है, तो एरो एरो वाला प्रकाश यहाँ पर मिल रहा है दोस्तों, ठीक है। तो ये अब क्या किया दोस्तों, हमने इसको ध्रुवित कर दिया, ठीक है। अब एक समतल में ये घटना हो रही है तो समतल ध्रुवित कर दिया इसको, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, देखिए, तो जब ध्रुवित होता है दोस्तों तो इसमें क्या कंडीशन मिलता है दोस्तों, जो परावर्तित किरण होगी, देखिए दोस्तों प्रकाश जब आपतित होगी तो यहाँ पर परावर्तित भी होती है, अपवर्तित भी होती है, ठीक है। तो ये जो परावर्तित किरण है और अपवर्तित किरण, इन दोनों के बीच 90 डिग्री का कोण बनना चाहिए दोस्तों, तभी हम इसको समतल ध्रुवित कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे ये आपको जो दिखाई दे रहा है ओ आर, ये अपवर्तित किरण है दोस्तों, ठीक है। और ऊपर हमारा देखिए वायु था, नीचे हमारा कोई दूसरा माध्यम आ गया है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर जैसे एक्स वाई कांच है, तब ये सघन माध्यम हो गया, वायु विरल माध्यम हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों ये जो कोण बनेगा आपतन कोण, यहाँ पर देखिए आपतन कोण हम लोग अभिलंब से नापते हैं, एन एन डैश हमारा अभिलंब है, तो ये जो I P है, है ना, इसका एक संबंध हमको मिलता है दोस्तों, उसको बोलते हैं, ये जो आईपी है ना, आईपी यहाँ पर ध्रुवण कोण कहलाता है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर मैंने लिखा है, देखिए ये ध्रुवण कोण कहलाता है और इससे संबंधित एक नियम है दोस्तों जिसको ब्रेवेस्टर का नियम कहते हैं, ठीक है। तो ब्रेवेस्टर का नियम क्या बताता है कि म्यू जो होता है ना टेन आईपी के बराबर मिलता है। अब म्यू क्या है दोस्तों, जिस पदार्थ को हमने लिया उसका अपवर्तनांक है, ठीक है। तो देखिए अब इसको हम लोग कैसे हल करेंगे दोस्तों, देखिए यहाँ पर प्रश्न में दिया हुआ है ये आपतन कोण 60 डिग्री है, मतलब ये आईपी का वैल्यू है दोस्तों, ठीक है, 60 डिग्री। तो प्रकाश का वेग क्या होगा ये पूछा है। तो देखिए म्यू बराबर हमारे क्या होता है दोस्तों, पहले माध्यम में प्रकाश का वेग बटा दूसरे माध्यम में प्रकाश का वेग, यही तो होता है ना अपवर्तनांक। तो पहले माध्यम हमारा वायु था, वायु में प्रकाश का वेग सी होता है, और मान लो दूसरे माध्यम में प्रकाश का वेग v है तो सी अपन वी हो गया। अब टेन यहाँ पर ये 60 डिग्री है दोस्तों, ठीक है। अब देखिए हमको v का मान निकालना है ना, तो c बटा टेन साठ और ये v। अब देखिए प्रकाश का वेग तो पता है दोस्तों वायु में तीन गुणित दस के घात आठ मीटर प्रति सेकंड, और टेन साठ का मान कितना होता है दोस्तों, टेन साठ का मान होता है, देखिए साइन साठ हमारा रूट तीन बटा दो और कॉस साठ एक, एक बटा दो है ना, तो ये रूट तीन आता है दोस्तों, ठीक है। अब देखिए ये रूट से एक रूट तीन यहाँ कट जाएगा तो यहाँ कितना बचेगा दोस्तों, रूट तीन गुणित दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड, और यही हमारा v का वेग हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो यही हमारे प्रश्न का उत्तर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है दोस्तों। तो ऑप्शन यहाँ चेक करते हैं दोस्तों, तो हमारा जो सही ऑप्शन आ जाएगा यहाँ से B option is the right answer. Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।